नमस्कार मित्रों स्वागत है आपका हमारे चैनल दध टीम पर आज हम बात करेंगे सपने में प्लेज देखना यानि हवाई जाहज देखना तो सपने में हवाई जाहज देखने की मुख्य तरह तीन अवस्थाएं होती है या तो आप प्लेन उड़ा रहे हैं या तो आप प्लेन में बैठे हैं या फिर प्लेन क्रैस हो गया है ऐसा आपने सपने में देखा है तो तीन मुख्य अवस्थाओं के बारे में मैं आपको बता देता हूँ इसके अलावा अगर आपने कुछ अलग देखा है तो आप मुझे कमेंट करें मैं कमेंट में उस बात का उतर आपको जरूर दूँगा दोस्तो एक बात और आपको बता दूँँ कि इसी चैनल पर हम भगवान से रिलेटेड बहुत ही रोचक रोचक कहानिया ले के आते हैं इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तो पहली अवस्था की बात करें जिसमें आप प्लेन को उड़ा रहे हैं तो प्लेन को उड़ाना अती सुबसवपन माना जाता है यहाँ प्रगती प्रमोशन आने वाले समय में किये गए कारियों में शफलता इन सब बातों का प्रतीक है इससे धनलाव के प्रतीक की रूप में भी माना जा सकता है दूसरी अवस्ता है दोस्तों कि आप प्लेन में बैठे हैं तो यह भी सेम उसी की तड़ा सुबसवपन देने वाला है आप प्रगती कर सकते हैं आगे बढ़ सकते हैं आपको यश की प्राप्ती होगी द्धन की प्राप्ती होगी कि कोई सुखत समचार मिलने की शंभावना है तीसरी अवस्था की बात करें यह दिआपने plane को crash होते हुए देखा है दोस्तों तो यह एक असुबस्वापन है plane crash होते हुए देखना या plane का दुरघटना होते देखना या इस बात का प्रतीख है कि आने वाले तर्षा समय में, आपको और कोई दुखत समचार प्राफ्ट हो सकता है, या आपके साथ कोई उखण घटना हो सकती है। या कोई दुखत सूचना या परिशानिया आपके सामने आ सकती है। इसके अलावा दोस्तों यदि अपने सबने में प्लेइन से बंबारी होते वे देखा है तो यह भी एक दुखत सौपन है इससे आने वाले शमय में परिशानिया या कोई ऐसी घटना आपके साथ हो सकती है जिसके आपको आसाना हो तो इसके प्रतिस्था चेत रहें तो मित्रो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बहुत बहुत धर्नेवादा